नमस्कार दोस्तों मौसम विभाग को लेकर अब यह भी की सबसे बड़ी ख़बर अगले 48 गंटे 12 राज्यों को मौसम अचानक से बिगड़ने वाला है और इन 48 गंटों में दोस्तों उत्तर प्रदेश बिहार राजस्थान जारखंड समीत कई राज्यों में जमा जम बारिस ह चलते मौसम अचानक से सुहावना हो गया है मौसम विभाग ने अभी अभी भविसेवानी की है कि अगले तीन दिनों तक उत्तर प्रदेश बिहार समीत देश बर के कई राज्यों में दोस्तों अगले दो दिनों तक भारी बारिस होगी और दिल्ली में ओलव रष्टी का अनुमान मौसम विभाग की द्वारा जताय गया है पिछले 24 गंटे के मौसम की बात करें तो दिल्ली राजस्थान और उत्राखंड में बयंकर ओलव रष्टी हुई है लद्दाक, हरियाना, दिल्ली, गंग्य पस्चिम, बंगाल, हिमाच उत्राखंड, उत्रप्रदेश, पूर्वी राजस्थान में हलकी से मध्यम गति की बारिस हुई है साथ ही कई जगे ओलव रष्टी और आंधी भी चली है वहीं पूर्वी मध्य प्रदेश, अरुनाचल प्रदेश, चतिसगड, असम, मेघाले, गुजरात, गोवा, गाना, करनाटा, केरल, पड़ुचेरी, ओडिशा, जारखंड में दोस्तो जमा जम बारिस हुई है ओडिशा में गंगे पस्चिम बंगाल में भारिबारिस देखी गई है जम्मु कस्मेर, उत्राखंड, पंजाब, भरियाना, दिल्ली, पूर्वी उत्तरप्रदेश, राज के अनुसार पस्चिम हेमाले छेतर में दोस्तो आज बहुत भारी बारिस होने की संभावना है इसके अलावा तीन अप्रेल तक हिमाचल प्रदेश, उत्राखंड, पंजाब और हरियाना में बारिस और ओलव रष्टी का भेंकर अलर्ट जारी किया गया है सात्यों बता दें कि नौर्थ इस्ट राज्यों में भी बारिस आंधी का अलर्ट है नौर्थ इस्ट इंडिया को लेकर मौसम विभाग ने कहा है कि दोस्तो आज से और अगले तीन दिनों तक बारिस आंधी तूफान बिजली कड़कने के साथ तेज हवाई चलने का अनुम जिस पर मौसम से जुड़ी बिल्गल लेटेस्ट और सठीक जानकारी आप तक अपडेट करवाई जाती है इसलिए चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें साथ ही आप हमारी वीडियो किस राज्ये से देख रहे हैं कॉमेंट बॉक्स में ह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विदा आपको मौसम से जुड़ी नई जानकारी लेकर इसलिए अभी ही चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो साथ ही किस राज्ये से वीडियो देख रहे हो कॉमेंट बॉक्स में अब इससे बता कर जाएं दोस्तो जेहिं